नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Jyoti Sangwan. Varnika Kundu छेड़छाड़ मामला किसे याद नहीं होगा। 4 अगस्त की वो रात रही जिसमें बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष सुभाष बराला के बेटे विकास बराला और साथ ही उसके साथी आशीष पर आरोप लगे छेड़छाड़ करने के और साथ ही अपहरण की कोशिश करने के, शराब पीकर गाड़ी चलाने के, पीछा करने के तमाम आरोप लगाए गए। शुरुआती तौर पर राजनीति देखी गई, धाराएं जोड़ी गई, घटाई गई और उसके बाद आखिरकार 5 महीने के इंतजार के बाद, पांचवी बार कोशिश किए जाने के बाद विकास को जमानत मिल गई है। उसी को लेकर हम खास बातचीत करेंगे। Varnika Kundu हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं। वर्णिका, स्वागत है आपका। विकास को आखिरकार जमानत मिल गई है, आपकी पहली प्रतिक्रिया?
जी, हमने सिस्टम में पूरी फेथ रखी है अभी तक और अगर कोर्ट को लगता है कि उसे ज़मानत मिल जानी चाहिए तो इस डिसीजन को हम अपोज नहीं कर रहे हैं।
जी। हम्म। जी, आप कारण क्या देखते हैं जब 511 लग जाती है, गैर जमानती धारा है, उसके बाद जमानत मिलना?
Uh, वो तो लीगल टेक्निकलिटीज़ हैं। कोर्ट ने ऑब्वियसली कुछ uh, सोच समझ के ज़मानत दी होगी। कोर्ट ने कंडीशंस भी रखी हैं।
जी।
uh, पहले भी कंडीशंस रखी गई थी कि मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन हो जाना चाहिए, तो वो कंडीशन पूरी हो गई और आज भी कंडीशंस रखी गई हैं कि डिफेंस मेरे से या मेरी फैमिली से या किसी विटनेसेस से कांटेक्ट नहीं कर सकते हैं और इस केस को ज़्यादा डिले नहीं कर सकते हैं और जब तक वो ये कंडीशंस को बना के रखेंगे तब तक हम, अगर ये कंडीशंस उन्होंने तोड़ी डिफेंस ने तो फिर हम इस डिसीजन को डेफिनेटली चैलेंज करेंगे।
हम्म। हाँ। ठीक है। हम्म। जी। ठीक है। वर्णिका, ये जो बातें निकलकर सामने आई कि क्रॉस एग्जामिनेशन के दौरान वर्णिका परेशान नजर आई, उलझी नजर आई।
अब ये तो मुझे नहीं पता मैं नज़र कैसी आई थी, लेकिन परेशान की ऐसी कोई बात नहीं थी।
हम्म। जी।
वो तो ऑफ कोर्स पाँच घंटे छः घंटे कोई भी कॉन्स्टेंटली सवालों के जवाब देगा। डिफेंस ने कोशिश की कि मेरे वर्ड्स को ही वो ट्विस्ट कर दें, वो मेरी बात को कुछ और बना के बोल दें और मेरे पे कई सारे झूठी एलिगेशंस भी लगाई गई।
हाँ। ठीक। हम्म।
तो बट ऐसी परेशानी परेशानी वाली तो कोई बात नहीं थी।
जी।
स्ट्रेस तो ऑफ कोर्स था ही कि क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी तरफ से जितना कर सकती हूँ उतना करूँ कि इन लड़कों को वो सज़ा मिले जो इन्हें मिलनी चाहिए।
हाँ। ठीक है, आपने कहा झूठे आरोप लगाए गए, मंशा क्या देखती हैं आपके इसके पीछे?
सही?
मंशा क्या देखती हैं कि झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं, क्या मामले को कमजोर किए जाने की कोशिशें?
ऑफ कोर्स सिर्फ यही कोशिश है क्योंकि कोई केस है नहीं डिफेंस के पास, क्योंकि जो उस रात हुआ था वो असलियत मुझे भी पता है और उन लड़कों को भी पता है और उनके पास कोई और केस नहीं है, तो वो सिर्फ यही कोशिश कर सकते हैं कि मेरी कहानी को किसी तरह गलत साबित कर सकें।
हाँ। जी। वर्णिका, क्रॉस एग्जामिनेशन सोमवार से शुरू किया गया, दर्शक ये जानना चाहेंगे कि कौन से वो सवाल थे जो आपसे किए गए मुख्य तौर पर?
काफ़ी सवाल थे, ज़्यादातर सवाल केस से रिलेटेड थे, मेरी स्टेटमेंट से रिलेटेड थे।
हाँ।
उन्होंने सीसीटीवी फुटेज के बारे में कुछ पूछा और of course cell tower location की भी बात आई थी और वो बात मैंने कोर्ट में भी क्लैरिफाई कर दी थी कि मैं रोपड़ में नहीं थी उस रात।
जी।
और बेसिकली uh, उन्होंने ऐसे ही सवाल पूछे हैं जो आगे जाके मीडिया में या कोर्ट में या किसी तरह मेरी कहानी को थोड़ा वीकन कर सकें या हमारा केस वीकन कर सकें। एम उनका यही था।
जी। आपकी लोकेशंस को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, वो क्या कुछ पूरा मामला है? आरोपी जो पक्ष है उसकी ओर से क्या कहा गया इसको लेकर?
आ, वो कह रहे हैं कि उनका कहना है कि उस रात तो मैं पुलिस स्टेशन में थी ही नहीं और ये हादसा हुआ ही नहीं।
हाँ। जी।
लेकिन सच मुझे पता है और मैंने पहले दिन भी जो बोला था वही मैं आज बोल रही हूँ। लोकेशन की जहाँ तक बात है, मुझे कल परसों कोर्ट में कॉल डिटेल्स देखने का मौका मिला और उससे बहुत क्लियर हो गया है कि वो टेक्निकल एरर की वजह से वो मुझे रोपड़ में दिखा रहा है, क्योंकि मैं उस रात रोपड़ में नहीं थी।
जी।
और उसी दिन की सुबह की भी कॉल्स हैं जो दो घंटे के स्पैन में कभी कुल्लू की लोकेशन आ रही है, कभी परवानू की आ रही है, कभी पंचकुला की आ रही है, जो फिजिकली इम्पॉसिबल है।
जी।
तो इससे बहुत क्लियर हो गया है कि ये टेक्निकल एरर है।
हम्म।
और इन एनी केस जो मेरी लोकेशन एक घंटा पहले या छः घंटे पहले या छः घंटे बाद की रेलेवेंस नहीं है, जो इंसिडेंट हुआ तब की मेरी लोकेशन वहीं पे है जहाँ पे जहाँ पे होनी चाहिए।
हाँ। जी। ठीक है। वर्णिका, साथ ही सीसीटीवी को लेकर भी आपसे सवाल किया गया, ये भी खबरें निकलकर सामने आई। हालाँकि आपने खबरें अभी तक से फोन लाइन पर जरूर बताया था कि ये पुलिस का काम है कि सरकारी संस्थानों की फुटेज दी गई या फिर निजी संस्थानों की दी गई, ये क्या कुछ सवाल था?
जी, उन्होंने यही क्वेश्चन किया कि सीसीटीवी फुटेज क्यों नहीं आई और ये क्वेश्चन तो हमने भी किया था।
जी। जी।
पाँच महीने पहले जब केस शुरू हुआ था, जब सीसीटीवी फुटेज नहीं मिली थी, तो हमने भी क्वेश्चन किया था कि फुटेज क्यों नहीं मिली है।
हाँ।
तो जो चीज़, जो सवाल डिफेंस को पूछे गए थे वही अब सवाल को टर्न अराउंड करके वो मेरे को पूछना चाहते हैं, सिर्फ इसलिए ताकि मेरे साथ जो सपोर्ट है या जो लोगों को जितनों जितनों को मेरे पे भरोसा है उनका भरोसा थोड़ा टूट जाए तो शायद उन्हें लगता है उनका केस स्ट्रांग हो जाए।
जी।
लेकिन सीसीटीवी फुटेज प्रोक्योर करना या देखना या उसे निकालना मेरा काम नहीं है, वो पुलिस का काम है। तो ये आ, सवाल पुलिस के लिए है और डिफेंस के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है।
ठीक है। ठीक है, जो सीसीटीवी फुटेज है उसको लेकर वर्णिका का क्या स्टैंड है? क्या तमाम जितनी भी फुटेज थी रास्ते में वो सारी पेश की गई, वो सारी सौंप दी गई थी?
जी, मुझे कुछ सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई थी और वो उसी रात की फुटेज है, वो उसी टाइम की फुटेज है जब मेरी गा, गाड़ी के पीछे उनकी गाड़ी थी।
जी। हम्म।
और बाकी जो फुटेज थी या नहीं थी या वो जो भी उसमें इशू था वो तो मुझे नहीं पता है, वो पुलिस को ही पता है। मुझे पता है कि मुझे सिर्फ थोड़ी फुटेज दिखाई गई थी और वो मैंने देख ली थी।
ठीक है वर्णिका, क्या ये भी दलील दी गई कि आशीष और विकास नजर ही नहीं आ रहे थे, गाड़ी का नंबर भी फुटेज में नजर नहीं आया?
जी, क्योंकि रात का भी टाइम है और लाइटें ऑन होती हैं गाड़ी की और विजुअल भी साइड से था, तो अब मुझे एग्जैक्टली तो याद नहीं है कि उस टाइम पे फुटेज में कितनी डिटेल दिखी या नहीं दिखी थी, बट मुझे ये पता है कि वो उसी टाइम की फुटेज थी।
जी हाँ।
और बाकी तो डिफेंस का काम है, वो तो पूरे क्रॉस एग्जामिनेशन में उन्होंने क्वेश्चन कर ही लिया।
हाँ वर्णिका, क्या लगता है ये बात कही जाना कि आशीष और विकास नजर ही नहीं आ रहे थे, क्या मामले को ये नया मोड़ देने की कोशिशें की जाना कि वो दोनों उपस्थित ही नहीं थे, जो गाड़ी पीछा कर रही थी उस गाड़ी में ना विकास था ना आशीष था, क्योंकि वो नजर नहीं आए?
जी, डिफेंस तो कहना चाहती है कि मैं भी प्रेजेंट नहीं थी, ये लड़के भी प्रेजेंट नहीं थे, गाड़ियां भी प्रेजेंट नहीं थी, तो जो पुलिस ने हाउसिंग बोर्ड पे जिसको पकड़ा वो कौन थे?
जी बिल्कुल,
वो ये लड़के उस टाइम वहीं थे, तभी तो ये वहाँ, ये अपनी मर्जी से तो यहाँ आए नहीं है इसमें इन्वॉल्व होने।
हाँ।
तो बाकी डिफेंस तो गोलमोल बात करना चाहते हैं और वो कर रहे हैं, बट I am certain कि कोर्ट को सच दिखेगा और असलियत दिख जाएगी।
ठीक है, क्या लगता है कि वर्णिका को कुछ और बनाए जाने की कोशिशें की जा रही हैं? क्योंकि पहले भी हमने कहा कि पूरा देश आपके साथ आ गया था, उसके बाद अपहरण की कोशिश की, धाराएं जोड़ी गई, जमानत जो शुरुआती तौर पर दे दी गई थी, उसके बाद फिर से गिरफ्तार किया जाता है। क्या एक अलग छवि बनाने की कोशिशें कि वर्णिका ने जो आरोप लगाए उसके पीछे कोई और पहलू हो सकता है, कोई और कारण हो सकता है?
जी, ऑफ कोर्स, ये तो शुरू से हो रहा है। जिस दिन से ये केस शुरू हुआ है, केस शुरू होने जिस दिन इंसिडेंट हुआ उसके एक दिन बाद से ही सोशल मीडिया पे विकास बराला के रिलेटिव ने ही शुरू कर दिया था मेरे बारे में चीज़ें बोलना।
जी
तो ये तो उस दिन से डे वन से कोशिश कर रहे हैं कि ये इस्टेब्लिश कर दें कि मैं गलत हूँ या मेरा कैरेक्टर ख़राब है या कुछ और प्रॉब्लम है कि उनका बेटा तो गलत हो ही नहीं सकता है।
जी।
तो let the court decide.
हम्म Varnika, आपका कानून पर विश्वास है, आपका अदालत पर भी विश्वास है, बट क्या लगता है आपको, क्या राजनीति इस मामले को प्रभावित कर रही है? हालांकि सुभाष बराला साफ कर चुके हैं कि वर्णिका मेरी बेटी जैसी है।
जी, अ, अभी तक जितना आ, काम हुआ है, जितना कोर्ट में केस चला है, वो सारा बहुत अच्छे तरीके से चला है। The system has worked for us just like we hoped it would, and उम्मीद मैं यही रखूंगी कि आगे भी ऐसे चलता रहेगा।
ji.
अब अगर कहीं और किसी और तरीके से प्रेशर आ रहा है या नहीं आ रहा है, इस पे इस पे मैं कमेंट नहीं कर सकती क्योंकि मुझे नहीं पता।
ठीक है, जो जो शिकायत दी गई जो लिखित में, उसमें कहा गया कि आपके पिता ने वो तमाम चीजें लिखी, आपका महज उस पर सिग्नेचर था।
जी, ये कोर्ट में भी बात ऑलरेडी हो चुकी है। वो जो स्टेटमेंट, वो जो कंप्लेंट लिखी गई थी वो लिखी मेरे फादर ने थी मेरी डिक्टेशन पे, क्योंकि उस टाइम मैं लिखने की हालत में नहीं थी, because I was still traumatized from the incident, I was still trembling, I was crying, there was no way I could have written it.
हम्म। जी।
He wrote it, but वो साइन मेरे ही हैं, मैंने वहीं पे बैठ के वो लिखवाई है। अभी तो बाकी भी विटनेसेस आएंगे तो ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
वर्णिका, शुरुआत में भी आप पर आरोप लगाए गए, बाकायदा आपकी फोटोज viral की गई, बीजेपी के भी कुछ नेता, चंडीगढ़ के जो उपाध्यक्ष हैं बीजेपी के, उनकी ओर से भी सवाल किया गया कि इतनी देर रात को कोई लड़की सड़क पर क्या करती है, साथ ही पहले से ही दोस्ती विकास के साथ रही, ये भी आरोप आप पर लगे।
ये तो बिल्कुल बेसलेस आरोप थे। जहां तक रात को निकलने की बात है, मैं उस दिन भी यही बोला था और मैं अभी तक यही बोल रही हूँ कि पहले उन लड़कों को क्वेश्चन कीजिए जो जेल में थे और आज ही जो जेल से निकला है, उन्हें क्वेश्चन कीजिए कि वो क्या कर रहे थे रात को उस टाइम पे।
हम्म। बिल्कुल।
और जहां तक उसे जानने की बात है, ये तो मैंने भी बोल दिया और उनके लॉयर ने भी क्लियर कर कर दिया था कि हम एक दूसरे को पहले ना कभी मिले हैं और ना जानते हैं।
हाँ। ठीक है, अभी क्या लगता है जमानत मिली है, क्या मामला कमजोर हो सकता है? हालांकि आशीष की ओर से जमानत की याचिका नहीं लगाई गई।
uh, मुझे लाइक I said system पे भरोसा है। मेरा जो काम एज अ विटनेस था वो मैं कर चुकी हूँ और अब काम अथॉरिटीज़ का है कि वो एफिशिएंसी से अपना काम करें और ये केस आगे बढ़े, और मुझे अभी पूरा भरोसा है कि ये केस ठीक डायरेक्शन में जाएगा।
जी। हाँ। वर्णिका, हालांकि विश्वास आप पर पूरा है, जांच का विषय है उसमें कोई दो राय नहीं, मामला अदालत में है उसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन जनता ये भी समझना चाहती है कि बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष का बेटा आरोपी था या कोई आम इंसान आरोपी होता, क्या शिकायत दर्ज करवाए जाने में मामले की गंभीरता में कोई फर्क हो सकता था आपकी ओर से?
आ, हो सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर इस केस में बहुत अच्छा प्रेसिडेंट सेट हो गया है, क्योंकि अगर इतने इन्फ्लुएंशियल इतने इन्फ्लुएंशियल फैमिली का लड़का इतने टाइम अपनी अपने क्राइम के लिए सज़ा भुगत रहा है, तो कोई नॉर्मल आदमी भी उतनी ही सज़ा भुगतेगा।
जी। हाँ।
एंड I hope इससे बाकी सबको ये एग्जाम्पल मिलता है जो आदमी सोचते हैं कि वो ऐसी चीज़ें कर सकते हैं and they can get away with it.
Ji.
I hope उन सबको ये समझ आए कि इतना आसान नहीं है गेटिंग अवे विद इट, और अगर आप, आप जो काम करोगे उसके लिए आपको फिर भुगतना भी पड़ेगा।
ठीक है, वर्णिका, क्या लगता है शुरुआत में मीडिया आपके साथ आया था, हालांकि आज जमानत मिली है, पांचवी बार कोशिश की गई, हाईकोर्ट ने जमानत दी, क्या लगता है कि मीडिया ने इतनी प्रमुखता से इस खबर को फिलहाल नहीं उठाया? हालांकि हमने शुरुआत में भी इस खबर को उठाया था, आपको भी स्टूडियो में बुलाया गया।
सही।
क्या लगता है कि मीडिया का साथ फिर से मिलेगा या पांच महीने में चीजें बदल चुकी हैं?
आई होप सो. मीडिया ने मेरी बहुत हेल्प की है, क्योंकि अगर uh, ये केस इतना पब्लिक आई में ना होता तो पॉसिबल है कि ये किसी और डायरेक्शन में जा सकता था और शायद इतनी एफिशिएंसी ना होती।
जी। ठीक है।
तो मुझे उम्मीद है कि जितने लोगों ने मुझे अभी
वर्णिका, समय कम है, एक और सवाल मैं आपसे कर लूं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नाम सामने आ रहा है मामले में।
जी।
उसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? क्या राजनीति से मामले को जोड़े जाने की कोशिशें कि आपके पिता की बातचीत हुई फोन पर, मामले को अलग रंग दिया गया, आप पर ही आरोप लग रहे हैं?
ऑफ कोर्स, और कोई और, और उसका और कोई रीज़न है ही नहीं, क्योंकि वो आ, क्योंकि हमने हमेशा शुरू से बोला है कि हमारी कोई पॉलिटिकल एफिलिएशंस नहीं है, तो ये लोग यही प्रूव करना चाहते हैं कि ये पॉलिटिकल गेम है।
जी ठीक है, आपका अगला कदम, आखिरी जवाब।
अ, अगला कदम जैसे केस चल रहा है अभी केस चलेगा, मेरे फादर की टेस्टिमनी होगी तो आगे देखेंगे।
जी जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया वर्णिका आपका समय देने के लिए, हमारे साथ बने रहने के लिए। तो ये थी Varnika Kundu हमारे साथ, खास बातचीत आपने सुनी उनसे। और सबसे पहले ख़बरें अभी तक पर उन्होंने सीधे कहा कि इंसाफ पर भरोसा है और आरोपी जो पक्ष है वो तमाम आरोपों को झुठलाने की कोशिशें कर रहा है, बचाव पक्ष पर ही आरोप लगाए जा रहे हैं और मामले में राजनीति का रंग दिया जा रहा है। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।